नमस्कार दोस्तों, मैं सूरजमल आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं portfolio for senior citizen for 2022, क्योंकि जो पोर्टफोलियो है वो एज पर एज वाइज बनता है, क्योंकि जो रिस्क लेने की कैपेसिटी है वो अलग-अलग एज के हिसाब से अलग-अलग डिसाइड की जाती है। क्यों? क्योंकि जैसे जो Senior Citizen है उनको पैसे की रिक्वायरमेंट कभी भी हो सकती है। ऐसा नहीं है कि जो कम उम्र के उनको नहीं हो सकती, लेकिन उनके ऊपर जो फैमिलीज की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जिम्मेदारियां होती हैं, वो कम होती हैं। बच्चे छोटे होते हैं तो शादी करने का ये जो बाकी जो बर्डन है वो जो Senior Citizen है उनके ऊपर ही आता है, तो उनको जो पैसे की रिक्वायरमेंट है वो कभी भी पड़ सकती है। तो उनका जो पोर्टफोलियो है वो रिस्क को ध्यान में रखते हुए उस हिसाब से बनाया जाता है। तो चलो हम आज बात करेंगे Senior Citizen का पोर्टफोलियो 2022 के लिए। सबसे पहले मैंने यहाँ रिस्क को ध्यान में रखा है और इन कई चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस बात को भी ध्यान में रखा है कि पैसे की रिक्वायरमेंट कभी भी पड़ सकती है, तो आप इन स्टॉक से अपना पैसा निकाल सकते हैं, क्योंकि ये जो स्टॉक्स यहाँ सेलेक्ट किए गए हैं एक तो वोलेटाइल कम होते हैं और इनके अंदर सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा होती है। एसबीआई फाइनेंस सेक्टर से इसकी जो डिविडेंड यील्ड है zero point eight seven percent, ICICI bank finance, PNB Gilts, Vedanta, NMDC, Hindustan Zinc, Sun Pharma, Cipla, Reliance Industries, HCL Tech, Zensar Tech, Power Grid, REC Limited, Tata Motors, IOCL, Mazagon Dock Ship Builders, ITC, BEL और आपका 10% इन्वेस्टमेंट है वो गोल्ड के अंदर होना चाहिए और 20% आपको जो कैश है वो हमेशा अपने हैंड में रखना है, क्योंकि आपको कभी भी इस चीज़ की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है। तो अगर आप 1 लाख रुपए अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं मार्केट में, तो आपका 20% तो आपका इन हैंड हो गया, तो आपके पास पीछे बचा अस्सी हज़ार रुपये। अस्सी हज़ार के अंदर दस हज़ार रुपये आपको गोल्ड के अंदर इन्वेस्टमेंट करने हैं। ई टी एफ हैं, गोल्ड ई टी एफ्स हैं, या आप गोल्ड परचेज भी कर सकते हैं ऑनलाइन। तो अब बचे आपके सत्तर हज़ार रुपये। सत्तर हज़ार रुपये जो पीछे अठारह स्टॉक बचते हैं उनके अंदर आपको इक्वली डिवाइड करके उनमें इन्वेस्टमेंट करना है और सभी स्टॉक्स में करना है। ऐसा नहीं कि एक स्टॉक में कर दिया और बाकी स्टॉक्स में आपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया। हर स्टॉक में, क्योंकि यहाँ जो भी स्टॉक है वो हर सेक्टर से लिया गया है, मैक्सिमम हर सेक्टर्स को कवर किया गया है। और हम इस जो लिस्ट को है हर छः महीने पे एक बार रिव्यू करेंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा और आपके काम भी आएगा। धन्यवाद।